दोस्तों स्वागत है और आज हम बात करेंगे कच्चे ईंटों की, कच्चे मकानों के। तो पहले हमने mitti ka ghar का एक एपिसोड डाला था, तो आप सभी का प्यार और आप सभी की जो फरमाइश थी कि आप हमें ज़ीरो से लेके कैसे इसको फर्स्ट डे से कैसे डेवलप करना है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये एपिसोड शुरू किया है। तो ये हमारा पार्ट टू होगा कि कच्चे जो घर हैं वो कैसे बनाने हैं। तो इसमें सबसे पहले जो बात आती है वो आती है कच्ची ईंट की। तो ये एपिसोड हमारा रहेगा दूसरा। तो सबसे पहले हमें फ्रेम की ज़रूरत है जिससे हमने ईंटें तैयार करनी है। और ये हमारे ही गांव के मिस्त्री जी हैं देवीलाल जी, जिनसे हमने ये फ्रेम तैयार करवाया। और इसका डायमेंशन जो है वो 10 इंच इसकी लेंथ है, साढ़े चार इंच विड्थ है और जो हाइट है वो है तीन इंच। और किसी को भी कहीं भी ये सांचा चाहिए होगा तो पूरे इंडिया में हम इसको सप्लाई कर, कर सकते हैं। तो ये रेडी हो गया जी। इसके बाद हमने आ, हमें चाहिए होगी रेत। रेत इसलिए चाहिए कि जो ईंट है वो इस फ्रेम के साथ चिपके ना, और थोड़ी रेत लगानी पड़ती है। अगर आपके एरिया में रेत नहीं है आप रेती भी ले सकते हो, वो तो अवेलेबल रहती है, कहीं से भी आप ले सकते हो। तो ये हमारे गांव में डैम बना हुआ है जी। डैम बनाने के वक्त जो भी मिट्टी इसमें से नीचे से निकली वो मिट्टी सारी चीकनी मिट्टी या पांडु मिट्टी आप बोलो, तो वो हमें तो ये बहुत इजी अवेलेबल हो गई, क्योंकि वो नीचे से निकली हुई मिट्टी यहाँ पड़ी हुई थी और हमने इसको यूज़ कर लिया। परंतु अगर आपके एरिए में अगर आपको ये मिट्टी की ज़रूरत हो तो आपको कम से कम आठ से दस फीट आपको नीचे जाकर आपको शायद ये मिट्टी मिलेगी। और काफ़ी सख्त होती है ये मिट्टी और काफ़ी इसका आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसमें हमने इसको थोड़ा बारीक करके इसमें हमने पानी ऐड करना है। पानी ये नहीं कि आपने दो घंटे तीन घंटे रख दिया सोक करके, कम से कम आपको इसको ओवरनाइट, जैसे आज शाम को अगर हम इसमें पानी वगैरह डालें तो पूरी रात वो पानी से थोड़ा घुला रहना चाहिए और फिर जाके वो उसके जो छोटे-छोटे बारीक बारीक जितने भी हैं पीसेस वो एकदम हो जाएंगे, मुलायम हो जाएंगे।
तो इसको बार बार इसको हिला करके पानी से, जैसे अपने रोटी बनाने के लिए बनाते हैं ना आटा, एकदम वैसे पूरा इस पे मेहनत करनी पड़ती है। जो डो रेडी होता है ना तो डो के जैसे ही इसको पूरा पूरा ही मुलायम करना पड़ता है। तो अभी ये हमारी अगले दिन जब हमने उसको पूरी रात रखा तो अगले दिन हमारी ये मिट्टी ऑलमोस्ट ये देखो एकदम मुलायम है। और इसके तैयार करने से पहले हमने इसके नीचे जो थोड़ा थोड़ा ये बरेती हो आपके पास या हमने ये रेत डाली हुई है तो रेत डालने से वो ना तो ज़मीन को पकड़ेगी और ना ही जब हम इसको फ्रेम में भी लगाएंगे तो फ्रेम को भी नहीं पकड़ेगी। तो ये हमारा छोटा सा एक प्रयास है कि इतना जो कंपटीशन चल रहा है आज के टाइम में, लोगों ने बड़े बड़े पहाड़ जैसे बिल्डिंग्स खड़ी कर दी। ये कंक्रीट का जो ज़माना है जिसको हम तरक्की बोल रहे हैं, उसी ज़माने में हम उसके ही कंपटीशन में नहीं हम बोलेंगे। और बहुत ही हमने तो बहुत छोटा सा काम किया है। और ये देखो हमने कैसे इसके फ्रेम में इसको थोड़ा सा थपथपाना है और बस ऐसे निकाल के फ्रेम, और ये आपकी ईंट रेडी हो गई है। ये कमाल है हमारे वीर सिंह वीरू का, जिन्होंने हमारे इस कार्य में सहयोग किया। कोई भी इसको सीख के अपने एरिए में कहीं भी ये ईंटें जो तैयार भी कर सकते हैं। तो इसका इस इसका जो ख़ास ख्याल रखना है आपने आपने जो मंथ चुनना है वो पूरा ड्राई होना चाहिए। जैसे हमारे इधर मानसून का टाइम होता है, उसका पूरा ख्याल रखना पड़ेगा आपको कि बारिश से पहले पहले आपकी ईंटें रेडी हो जाएं। तो नॉर्थ इंडिया के लिए तो मैं प्रेफर करूँगा कि मार्च, अप्रैल, मई, ये तीन महीने होते हैं मानसून के आने से पहले। मई में तो बहुत जल्दी रेडी हो जाती है, तो आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। जब सर्दी आ जाती है तो इनको फिर सुखाना बहुत ही कठिन हो जाता है और उतना आपको मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो अभी हम इनको रेडी करने के बाद जो है इनको एक दिन के लिए कम से कम हमने 12 घंटे इसको धूप लगने के बाद तो इनको अभी पलटने का काम है। और बच्चे देखो कैसे एंजॉय कर रहे हैं। दोनों ही काम है, सीखना और सीखना और उसके साथ जो काम है, काम अपनी जगह पर है, तो दोनों ही काम एक साथ हो रहे हैं।
तो इस, इसके बाद हमने इनको खड़ा ऐसे ढांचा इनका कर देना है कि इनको चारों तरफ से एयर क्रॉसिंग हो और बहुत जल्दी ये सूख भी जाएं। और किसी को भी कहीं भी ये कच्ची चीकनी मिट्टी की, पांडु मिट्टी की ईंटें अगर चाहिए होगी तो वो हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं। और ये आप कम से कम दूसरे दिन जो है वो अप्रैल मई के दिन में एकदम सूख के रेडी है, तो आप इन्हें अभी यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितनी परफेक्ट रेडी हैं।
तो दोस्तों, अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। और आप कमेंट के ज़रिए हमें अपने सुझाव दे सकते हैं। और स्वस्थ रहो, मस्त रहो।